इधर बिलासपुर में रेल यात्रियों के लिए एक राहत है। हाईकोर्ट के निर्देश पर railway ने फैसला लिया है। पैसेंजर और लोकल मेमू ट्रेनों में स्पेशल चार्ज नहीं लगेगा। हाईकोर्ट ने निर्देश जारी कर दिए हैं। railway ने शपथ पत्र दाखिल कर इसकी जानकारी दी है। तो देखिए, रेल यात्रियों के लिए एक राहत भरी खबर है। जो रोजाना अप डाउन करते हैं उन यात्रियों के लिए खबर बेहद खास और खुशखबरी है, क्योंकि हाईकोर्ट के निर्देश पर railway ने यह फैसला लिया है कि पैसेंजर और लोकल मेमू ट्रेनों में स्पेशल चार्ज नहीं लगेगा। और सीधे रुख करेंगे, हमारे साथ बिलासपुर से संवाददाता आशीष लाइव जुड़ रहे हैं। आशीष, पैसेंजर और लोकल मेमू ट्रेन में जो यात्री सफर करते थे उनके लिए अच्छी खबर सामने आई है।
जी बिल्कुल, देखिए कोरोना के बाद से जिस तरह से ट्रेनों में अव्यवस्था है, लगातार जो है जिन मेमू और पैसेंजर ट्रेनों को एक्सप्रेस बना दिया गया है और इसके अलावा जो है उनमें अतिरिक्त जो चार्ज वसूला जा रहा है उसको लेकर जो है बिलासपुर हाईकोर्ट में जो है बिलासपुर के लोगों ने एक जनहित याचिका लगाई थी। चूंकि जोन है दक्षिण पूर्व मध्य railway, तीन मंडल इसके अधीन है, बिलासपुर, रायपुर और नागपुर, तो सारी व्यवस्था जो है बिलासपुर की यहीं से संचालित होती है ट्रेनों की। तो सबसे अच्छी बात है कि पिछले दो तीन सालों से जिस तरह ट्रेनों को लेकर जो है एक अव्यवस्था सी पसरी हुई थी, उसको लेकर ये राहत की बात कही जा सकती है कि हाईकोर्ट में जो ये मामला लगा था वो हालांकि खारिज हो गया, निराकृत हो गया, लेकिन जो है जिस तरह से हाईकोर्ट ने जो पूछा था, शपथ पत्र मांगा था railway से, और डीआरएम ने जो शपथ पत्र यहाँ प्रस्तुत किया है उसमें ये बताया गया है कि एक तो जो ट्रेनें अनियमित है वो कब से नियमित चलेगी, तो एक जनवरी 2025 से इन ट्रेनों को नियमित करने की बात जो है डीआरएम ने ये शपथ पत्र में अपने दिया है। और दूसरा जो है उन्होंने ये शपथ पत्र में बताया भी है कि 25 जुलाई 2023 को ये सारी ट्रेनें व्यवस्थित हो जाती, लेकिन जो ट्रेनों का टाइम टेबल था वो समय पर नहीं आया और इसी कारण जो है ये समय थोड़ा सा आगे बढ़ गया, खिसक गया।
जी।
और इस ये जो खबर है इससे पूरे देश में जो ट्रेनों की व्यवस्था फैली हुई, कभी भी ट्रेनें रद्द हो रही है, कभी भी railway जो है किसी भी तरह से एक शेड्यूल जारी कर देता है कि ये फला फला ट्रेनें अब नहीं चलेंगी इसी इस तारीख तक, तो कम से कम इस 1 जनवरी 2025 के बाद जो है कहीं ना कहीं हाई कोर्ट में जिस तरह से railway ने शपथ पत्र दिया है उसके बाद से एक बात तो ये तय हो गई है कि कम से कम railway को लेकर थोड़ी व्यवस्थाएं तो बननी है।
हम्म। जी।
लेकिन सबसे जो बड़ी बात है कि railway प्रशासन यदि जो शपथ पत्र वो हाई कोर्ट में दिया है उसे इंप्लीमेंटेशन में लाता है, तब जो है लोगों को इसका लाभ मिलना, लाखों लोगों को, लाखों मुसाफिरों को, पूरे देश के लोगों को इसका लाभ मिलना जो है तय है।
जी।
रितु।